Hello everyone, once again welcome back to my channel. मैं हूं निगार गाइस और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में।
आज इस वीडियो में गाइस मैं weight loss करने का बहुत ही असरदार और कारगर नुस्खा आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ, जो कि चंद ही दिनों में आपके एक्स्ट्रा जमा हुई चर्बी और फैट को पिघला देगा और इससे आपकी बॉडी शेप में आ जाएगी। नेचुरल तरीके से आप इस तरह से अगर अपने वेट को लॉस करना चाहती हैं विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट, तो आज का ये नुस्खा बहुत ही कारगर साबित होने वाला है आप सबके लिए। आज मैं आपको बताने वाली हूँ लहसुन की कलियों को खाने का एक ऐसा नुस्खा, एक ऐसा तरीका जो बिल्कुल सही तरीका है। अगर इस तरह से आप लहसुन की इन कलियों को खाती हैं और साथ में ही इस ड्रिंक को अगर आप पीती हैं, जो कि इसके साथ बहुत ही कमाल काम करने वाला है। इन दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन गाइज एक कमाल का गज़ब का असर करेगा आपकी बॉडी के ऊपर और चंद ही दिनों में आप आसानी के साथ अपने वेट को लॉस कर पाएंगी। लॉकडाउन में भी बहुत सारे लोगों ने अपना वेट गेन किया हुआ है, जिसके लिए मेरे पास बहुत सारे comment आ रहे थे। तो आज ये वीडियो मैं जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ और इसके साथ एक ड्रिंक शेयर कर रही हूँ जो कि इन लहसुन की कलियों के साथ ही आपको लेना है। लहसुन की कलियाँ किस तरह से आपको लेनी है और किस वक्त लेनी है, ये मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। ये नुस्खा गाइस बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही असरदार है जो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। I hope कि मेरा ये वीडियो आप सबको पसंद आएगा। अगर आपको ये मेरा वीडियो, मेरा ये टॉपिक अच्छा लग रहा है, एक लाइक करना और प्लीज़ चैनल पर नए हैं तो बेल बटन को प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको इसी तरह के अमेजिंग कंटेंट और वीडियोज़ आगे भी देखने को मिलते रहें।
यहाँ पे गाइस हमने लहसुन की एक पूरी गांठ ली हुई है, मगर हमें लहसुन की पूरी गांठ की ज़रूरत नहीं है। हमें इससे लहसुन की कुछ कलियां ही चाहिए। लहसुन में भूख कम करने के गुण पाए जाते हैं, जिससे अधिक खाने की इच्छा नहीं होती है, यानी ये हमारी भूख को कंट्रोल करता है। इसका सेवन अगर हम लंबे टाइम तक करते हैं तो इससे हमारा पेट भरा भरा सा हमें महसूस होता है। लहसुन मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है, जिससे हमारा एनर्जी लेवल बढ़ता है। ये कैलोरी को बर्न करता है और वज़न घटाने में हमारी मदद करता है। तो अगर आप भी अपने बढ़ते हुए वज़न से और पेट की चर्बी से परेशान हैं, आपके थाइस एरिया पे बहुत ज़्यादा चर्बी जमा हो गई है या फिर पेट बहुत ज़्यादा मोटा थुलथुल हो चुका है, आपका चर्बी एक्स्ट्रा बहुत ज़्यादा आप गेन कर चुके हैं और लॉकडाउन के दौरान भी आपका वेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, तो आज का ये नुस्खा आप सबके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो लहसुन weight loss करने के लिए बहुत ही उपयोगी चीज़ है गाइस। ज़्यादातर हमारे इंडियन किचन में लहसुन का इस्तेमाल किया जाता है खाने के टेस्ट को बढ़ाने के लिए, लेकिन लहसुन जो होता है सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। belly fat को कम करने के लिए लहसुन एक अहम भूमिका निभाता है। ये बात कई स्टडी में भी साबित हो चुकी है।
जो कि रिसर्चर ने बताया है कि उनका कहना है कि अपनी डाइट में अगर हम लहसुन शामिल करते हैं तो लहसुन में भरपूर मात्रा में विटामिन बी सिक्स और सी के अलावा फाइबर, मैग्नीज, कैल्शियम भी पाया जाता है। ये सारी ही चीज़ें हमारे वज़न को कंट्रोल करने में हमारी मदद करती हैं। तो न्यूट्रिशन जर्नल प्रकाशित स्टडी के मुताबिक फैट बर्न होने और लहसुन में गहरा संबंध है। एक्सपर्ट के मुताबिक रोज़ाना लहसुन का अगर हम सेवन करते हैं तो इससे आप जल्दी से अपना वज़न कम कर सकते हैं। लहसुन में खाने से शरीर में यूरिन ज़्यादा प्रोड्यूस होता है, जिससे वज़न और belly fat कम होने में मदद मिलती है। तो आइए हम बहुत ही असरदार नुस्खा आप सबके साथ शेयर करते हैं। तो इसके लिए गाइस यहाँ पे हमने लहसुन की कुछ कलियाँ ले ली हैं, ठीक है। और आज सही तरीका मैं आपको बताऊंगी कि आप अगर अपना weight loss करना चाहते हैं तो लहसुन को आपको किस तरह से खाना होगा। यहाँ पे हमने कुछ कलियों को इस तरह से छील लिया है गाइस, और अब इसके बाद हम इसको तवे पे रखकर इस तरह से रोस्ट करेंगे। कोई भी चिकनाहट नहीं होनी चाहिए तवे में। और इसको हम ड्राई रोस्ट करने वाले हैं। लहसुन को कुछ इस तरह से दबा दबा के प्रेस करते हुए आपको ड्राई रोस्ट कर लेना है। इससे लहसुन का कच्चापन भी ख़त्म हो जाएगा और लहसुन की जो कड़वाहट है जो हमारे ज़बान में हमें महसूस होती है वो भी हमें इससे फ़ील नहीं होगी, ठीक है। तो कुछ इस तरह से एक से दो मिनट तक आप जब सेकेंगे तेज़ गर्म आंच में तो ये लहसुन की कलियां हमारी इस तरह से सेक जाएंगी। आप इस बाउल में इसको निकाल लें। अब हम इस नुस्खे को और ज़्यादा असरदार बनाने के लिए एक ड्रिंक बनाएंगे। यहाँ पे हम एक बर्तन ले लेंगे गाइस और उस बर्तन में हमें एक ग्लास पानी डालना है। जब हमारा यह पानी हल्का सा गुनगुना हो जाए तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच अजवाइन। अजवाइन गाइस क्या करती है, ये हमारे भूख को कंट्रोल में करती है, हमारे मेटाबॉलिज्म को बढ़ाती है। इसके अलावा ये हमारे फैट लॉस और फैट बर्न करने में बहुत ही हेल्पफुल चीज़ है। अगर आपके बॉडी में किसी भी तरह की सूजन है, आपके पेड़ों में किसी तरह की सूजन है या पीरियड के दौरान आपको दर्द महसूस होता है तो उसके लिए भी अजवाइन बहुत ही हेल्पफुल और कारगर चीज़ है। ये हमारे फैट बर्न के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव नुस्खा है गाइस। तो यहाँ पे एक चम्मच हमने अजवाइन की इसमें डाल दी है और इसको हमें दो से तीन मिनट तक खौलाना है। दो से तीन मिनट तक आप जब देखेंगे तो ये हमारा पानी कुछ इस तरह से खौलने लगेगा गाइस और अजवाइन का जो अर्क है वो इस पानी में आ चुका है। अब इस पानी को हमें ठंडा नहीं करना है, गुनगुना गुनगुना ही पानी हमें पीना है। तो चलिए हम इसको पहले छान लेते हैं। स्टेनर की हेल्प से ग्लास में आप ये गुनगुना पानी छान लें। ज़्यादा तेज़ गर्म भी नहीं होना चाहिए, बट इस पानी को गर्म ही आपको पीना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये लहसुन की जो कलियाँ हैं ये सिर्फ दो कलियाँ आपको लेनी है और मॉर्निंग में खाली पेट आपको ये दो कलियाँ चबा चबा कर खानी है। जब आप चबा कर ये लहसुन की कलियाँ पूरी खा लें तो उसके बाद ऊपर से आपको गुनगुना अजवाइन का पानी पीना है। गाइज़ ये दोनों ही चीज़ों का कॉम्बिनेशन इतना ज़्यादा इफेक्टिव है कि चंद ही दिनों में
आपका फैट बर्न बहुत ही तेज़ी के साथ होने लगेगा। पेट और कमर पे जमा हुई एक्स्ट्रा फैट जो है वो पिघलने लगेगी और आपका बॉडी जो है वो शेप में आने लगेगी। तो आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे गाइस जिसमें बताया गया होगा कि इन कलियों को आप ड्राई करके किसी कंटेनर में स्टोर करके रख लें और डेली इन कलियों को खाएं। मगर ये तरीका बिल्कुल गलत है गाइस, क्योंकि जब आप इन कलियों को भून कर किसी चीज़ में स्टोर करके रखते हैं तो एक दिन के बाद लहसुन का जो गुडनेस है, जो कि इसकी खासियत है, वो ख़त्म हो जाती है और ये हमें असर नहीं करता है। ये नुस्खा गाइस तभी असर करता है जब आप लहसुन की कलियों को ताज़ा छीलें और उसके बाद इसको आप चबा के खाएं और उसके बाद इस ड्रिंक को पिएं। ठीक है, उसको स्टोर करने के रखने की आपको ज़रूरत नहीं है, थोड़ी सी मेहनत आप कर लें। दो कलियों को डेली लें मॉर्निंग में और उसको इस तरह से ड्राई रोस्ट कर लें। ड्राई रोस्ट करने के बाद ये लहसुन की कलियां आप चबा के खाएं और उसके बाद ऊपर से ये ड्रिंक पी लें। तो ये था इन लहसुन की कलियों को खाने का सही तरीका गाइस। इसको आप अगर इस तरह से खाती हैं डेली और साथ में या अजवाइन का पानी आप पीती हैं तो बहुत जल्द आपको जो एक्स्ट्रा जमा हुई चर्बी है
वो पिघलती हुई आपको नज़र आएगी।
और बॉडी आपकी शेप में आ जाएगी और बहुत जल्द आपका weight loss होता हुआ नज़र आएगा। इसके लिए आपको क्या करना है, चावल अपना थोड़ा सा बंद कर दें, नाइट में आप चावल ना खाएं। इसके अलावा हेल्दी डाइट लेना स्टार्ट करें, बेकरी प्रोडक्ट को बिल्कुल अवॉइड करें। इसके अलावा आप अपने जो डाइट है उसमें फ्रेश जूस, वेजिटेबल्स और इस तरह की चीज़ें अगर आप लेती हैं और ऑयली चीज़ें बिल्कुल बंद कर देती हैं तो बहुत ही जल्दी आपको इसके नतीजे मिलने लगेंगे। तो I hope कि गाइस आज का मेरा ये वीडियो आप सबके लिए बहुत हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा है, मेरी ये दी हुई इस वीडियो में नॉलेज अच्छी लगी है और ये नुस्खा पसंद आई तरह के अमेजिंग कंटेंट के वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन को प्रेस कर दें। जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप उस वीडियो को देख सकते हैं, उसका लुत्फ़ उठा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखिएगा गाइज और जाते जाते ज़रूर चेक कर लेना कि आपने लाइक किया है कि नहीं, लाइक ज़रूर कर देना और अमेजिंग वीडियोज़ और कंटेंट देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखें। Take care, bye bye.